अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुर्तज़ा खान और आप देख रहे हैं Murtaza Stories. दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं, अभी हाल ही दिन पहले ही चुनाव आयोग ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये ऐलान किया था कि महाराष्ट्र के जो चुनाव हैं वो 21 अक्टूबर को होंगे, यानी 21 अक्टूबर को वोटिंग डाली जाएगी महाराष्ट्र में। वहीं महाराष्ट्र के जो चुनाव के जो नतीजा है वो 24 अक्टूबर को आएगा, जैसे कि आप जानते हैं जैसे चुनाव आयोग ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान करा था। तो दोस्तों मैं आज आपके लिए महाराष्ट्र का ओपिनियन पोल लेकर आया हूं कि महाराष्ट्र में कौन सी पार्टी को कितनी सीटें मिल सकती हैं। उससे पहले मैं ओपिनियन पोल बताने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि इस वीडियो को आप ज़रूर लाइक कर दिए। अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दिए ताकि मैं जब भी नई वीडियो लेकर आऊँगा दोस्तों तो आपको पता चल जाएगा। दोस्तों ओपिनियन पोल बताने से पहले मैं आपसे बता दूं कि इस वक्त जो महाराष्ट्र में जो पार्टी की जिस पार्टी की सरकार है वो है भारतीय जनता पार्टी और shivsena की। अभी तक इनकी अब अगले वाले जो चुनाव आ रहे हैं इसके में सीटों का अभी तक बंटवारा नहीं हुआ है और पता नहीं कि इनके ये इस बार चुनाव मिलकर लड़ पाएंगे भी या नहीं, क्योंकि बताया जा रहा है कि इन दोनों के सीटों के बंटवारे में बहुत ज़्यादा वो चल रही है। इनको जहां shivsena कह रही है कि मैं आध मतलब बराबर की सीटों पर लड़ूंगी जितनी bjp मांग रही है उन पर भारतीय जनता पार्टी उस पर तैयार नहीं है। चलिए अब बात करते हैं कि कौन सी पार्टी को कितनी सीटें मिल सकती हैं महाराष्ट्र के चुनाव में, किसकी बन सकती है सरकार। सबसे पहले आपको बता दूं टोटल सीटें जो महाराष्ट्र में वो दो सौ अट्ठासी हैं। अगर भारतीय जनता पार्टी और shivsena एक साथ चुनाव लड़ती हैं तो इसको दो सौ दस सीटें मिल सकती हैं भारतीय जनता पार्टी और shivsena को, यानी धारा तीन सौ सत्तर तीन तलाक का जो हटाया है, तीन तलाक को ख़त्म किया और धारा तीन सौ सत्तर को हटाया, यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी और shivsena को सीधा फायदा होता दिख रहा है। यहाँ पर दोबारा से सरकार बना सकती है भारतीय जनता पार्टी और shivsena, दो सौ दस सीटें मिल सकती है। वहीं congress और एनसीपी को इकसठ सीटें मिल सकती है, यानी इकसठ सीटें मिल सकती हैं। यहाँ से एक बार फिर से congress पार्टी की सरकार नहीं बनती दिख रही है महाराष्ट्र में। वहीं अदर पार्टी को सत्रह सीटें मिल सकती हैं। तो दोस्तों ये सबसे ताज़ा ओपिनियन पोल सामने निकल कर आया था, जैसे कि मैंने आपको बताया। और चलिए आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए आप क्या सोचते हैं कि महाराष्ट्र में कौन सी पार्टी को कितनी सीटें और किसकी बन सकती है सरकार। आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दिए। अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दिए ताकि मैं जब भी नई वीडियो लेकर आऊँगा तो आपको पता चल जाएगा। चलिए इस वीडियो में इतना ही। अस्सलाम वालेकुम।